एक घने जंगल में एक बरगत का पेड़ था उस पेड़ पे दो कववा रहते थे और उस पेड़ के बिल में एक शाप रहता था जब जब कवो का बच्चा होता था तब तब वो जहरीला साब उन बच्चों को खा जाता था और एक दिन दोनों कवोंने बॉल सकते हो मैं कितने दिन अब ये तकलीफ सहूंगी अपने बच्चों का खोने का बताओ मैं क्या करूं क्या करूंगा बताओ तुम तकलीफ मत करो बताओ उस जहरीले साब से हम लोग क्या लड़ सकते हैं हाँ बताओ उस पेड़ के नीचे गट्धे में रहता था एक लोमडी दोनों कवो का उस लोमडी से बड़ी ही दोस्ती थी हमारे इन दोनों बच्चों को कैसे भी करके बड़ा करना होगा लेकिन मुझे हमेशा ये डर लगा रहता है कब हो चहरीले साब आएगा वो आती से खा जाएगा क्या करू मैं बताओ मुझे भी तो यही डर लगता है लेकिन खाने के तलास में बाहर तो जाना ही होगा मैं क्या कह रही हूँ चलो हम लोग चलते हैं किसी और पेड़ पे जाके वास करेंगे यही करना होगा लग रहा है लेकिन जाने से पहले लोमडी दोस्त से जाके बात करना होगा इस विस्से में अमारा दोस्त बहुती बुद्धी मान हैं सब को सबक सिखाने के लिए कोई ना कोई रास्ता तो बता ही देगा तोम लोग अपना घोशला छोड़के जारो है उसका मतलब तोम लोग शाप के सामने हार मान गे लेगिन दोस्त हम लोग तो उस जहरीले साप से नहीं लड़ सकते अले दोस्त तुम्हाए पास शक्ती नहीं हो तक गया हुआ दिमाग तो है ना दिमाग के आगे शक्ती कुछ नहीं उस लोभी शाप को तुम लोग चटूटा से ही सबक्षी खा सकते हो समझे दोस्त कैसे दोस्त शिनटो फिर राजमहिल के सरोबर में राजकन्य स्नान कर रही थी इस्नान करते समय वो अपना वस्त्र और अलंकार किनारे रख कर इस्नान कर रही थी तब ही उसी समय यही समय है दिमाग लगा कर काम खतम कर लेता हूँ कि अरे अरे यह कववा मेरा हार लेके चला गया गॉंड कहीं हो क्या हूँ क्या हूँ जल्दे से जाके उस कववव को पकड़ो मेरा हार लेके चला गया है वह अब लेके आ रहा है अब में अपनी आखरी काम खतम कर लेता हूँ अब तुम्हारी केल खताम कहां गया पेड के बिल में हाट डाल लिया है हाँ लानी चलो इसमें तो एक जारीले साफ है साफ ही तो क्या हुआ टंडरी से मार दे खोटो महगरा साफ चलो हर को लेकर राजकुमारे की पास बुद्धी रहने से सब कुछ होता है बुद्धी मान के सामने कुछ भी असमभब नहीं पहुत देर हो गई मगर अभी तक पुजारी नहीं आया महराज वही तो सोच रहा हूँ मैं थोड़ा आगे जाकर देखू बहराज इतनी घरमी है प्यास के मारे गलास सूख गया है जाता हो पेड के नीचे बैठ कर थोड़ा आराम कर लेता हूँ और देखो हम लोगों के पुजारी वहां बैठे है यह क्या पेड के नीचे बैठ कर हाथ पैर फैला कर गोद में सिंहासन लेकर आराम कर रहे है यह बात तो महामंत्री को जाकर बताना पड़ेगा अभी जाकर महामंत्री को बताता हूँ नई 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 यह क्या बोल रहे हो आने दो पंडित को बताता हूँ प्राणा महराज आने में थोड़ी देर हो गई चलिए अब पुजार शुरू करते हैं आज से आप अपना पुजा करने का अधिकार खो दिये लेकिन मेरी कल्थी क्या है महराज आप पेड़ के नीचे बैड़ कर गोद्मे सिंगहासन रखकर आराम कर रहे थे और बोलते हो देरो गई यह बात क्या जूट है नहीं महराज यह क्या पंडित जी आप वो पवित्र सिंगहासन को अपवित्र करके जो अपमान किये हैं उसी कारण आपको इस पाप के लिए प्राश्चित करना होगा और जब तक आप अपने पाप का प्राश्चित नहीं कर लेते तब तक राजमहल में पूजा एवं पूरे नगर में भी आप पूजा नहीं कर सकते अगर आप कहीं पूजा किये तो आपको मृत्ति दंड दे दिया जाएगा अब तुमी बताओ गोपाल एक पूजारी का अगर पूजा करना बंद हो जाए तो कैसे चलेगा रो ये मत रो ये मत पूजारी जी आप दो तीन दिन धैर रखिये मैं देखता हूँ क्या कर सकता हूँ ठीक है गोपाल महाराड रख तयार है चलो गोपाल थोड़ा घूम आते हैं चलिए महाराड ये कहां लेकर आये हो गोपाल यहां बहुत बदगुदार वातावरण है समसान है महाराड देख नहीं रहे है चारो तरफ चिताएं जल रही है तारथी तुरंत रत वापस ले चलो जो आ गया महाराड अशुद्ध हो गया हो अब इस ठंड में भी नहाना पड़ेगा आपको भी और हमको भी क्यों समसान में जो मटका था लग रहा है वो चिता बुझाने वाला मटका था महाराड राथ तो एक वाहन है उसके पहिये के नीचे चिता बुझाने वाला मटका थूटे या फिर चिता जलाने वाला लकडी तूटे उससे हमको क्या फर्क महाराड गरीब पंडित जी भी तो नारायन सिंहासन लेकर राज महल जा रहे थे वो भी तो भगवान के बाहन थे तो इससे नारायन कैसे अशुद्ध हो गए तुम्हारी बुध्धी न्याय शास्त्री का जवाब नहीं लेकिन वहां तो धर्म शास्त्र का उलंगन किया था इसलिए उनको तो प्राश्चित पूरी करनी पड़ेगी तुम जाकर उनको बोलो अपनी प्राश्चित पूरी करके राजदरवार में आये पूजा के लिए और जो भी खर्च होंगे वो मैं दूँगा ठेक है महराज सच मुझ गोपाल आज तुम्हारे वज़ा से मैं फिर से पूजा पाट सुरू कर दिया तुम्हारा ये कर्ज मैं जीवन भर नहीं भूल पाऊंगा गोपाल जिन्दगे में नहीं भूल पाऊंगा एक गाउं में बास करते थे एक मुर्गा एक कुत्ता उन दोनों में बहुत ही अच्छी दोस्ती हो गई थी सुन रहे हो डोगी भाई लाइफ बहुत ही बोरिंग हो गई है क्या होगा है और क्या होगा पही सुबा सुबा सबके उठने से पहले उठकर सबको सुबा सुबा जगाना और खाने की तलास में लग जाना अच्छा नहीं लगता है अब ठीक बोल रहे हो मुडगे भाई एकी जैसा है जीवन हम दोनों का मुझे और अच्छा नहीं लगता एकी जगा घूमना और इधर उधर घूमके खाना डूनना मेरे दिमाग में एक आइडिया आया है चलो एक काम करते हैं क्या आइडिया तो चलिए ना हम दोनों मिलकर कहीं घूमने चलते हैं कहीं घूमकर आएंगे तो हम दोनों का मन अच्छा लगने लगेगा हां बहुत अच्छा आइडिया है तो तो तलो घूमने चलते हैं मैं बहुत दिन दे घूमा नहीं हूं बहुत ही मज़ा आएगा हां हाँ तो फिर कल सुबा हम लोग रवाना हो जाएंगे ठीक है हाँ ठीक है अगले ही दिन सुबा सुबा दोनों दोस्त निकल पड़े घूमने के लिए कुछ जगे घूमने के बाद जब वो दोनों ठक गए तो डोगी भाया घूम घूम के न मैं बहुत ठक चुका हूँ चलिए न कहीं ठेहर के आराम करते हैं फिर कल सुबा निकलेंगे घूमने के लिए हाँ हाँ भाय मैं भी पहूर ठक चुका हूँ दलो उच पेल के नीचे आराम करते हैं हाँ हाँ ठीक बोल रहे हो चलो आज हम लोग यहीं आराम करते हैं यही कहके दोनों दोस पेड़ पे आस्रा लिये कुता पेड़ के घोशले में रहा और मुर्गा डाल पे देखते ही देखते रात पीत गई और सुबा होते ही जब मुर्गा वांग दिया तो उसकी आवाज सुनकर वहाँ उसे खाने के लालच में लोमडी आ गया अई यहां क्या कर रहा है कहां से आया है यह अगर मेरे हाथ लग जाए तो इसे बड़ा ही मजे से खाता मैं कैसे वी करके इसे नीचे उतारना ही पड़ेगा अरे मुर्गा भाईया मुर्गा भाईया वहां क्या कर रहे हो नीचे आओ ना क्यों लोमडी भाई कितने आच्छे हो तुम देखने में कितने रंग दिरंगे हो एक बड़ नीचे आओ ना तुम्हें अच्छी तरह देखना चाहता हूं और दोस्ति करना चाहता हूं हम्, तुम्हारी चलाकी मैं अच्छी तरह समझ रहा हूँ, रुको मज़ा चक्खाता हूँ, क्या हुआ लोमडी भाईया, जो बोलना है वहीं से बोलो ना मैं सुन रहा हूँ, नत इतने दूर से कोई बात करता है, और पत्तों के बीच में से सही से तुम्हारा चेहरा भी नही ठीक है, तुम इतना बोल रहे हो लोमडी भाई, तो फिर मैं नीचे उतर रहा हूँ, लेकिन इससे पहले मेरा रक्षक नीचे पीड की घोसले में सो रहा है, उसे पहले उठाओ, अरे, नीचे घोसले में एक और मुरगा है, मैं कार में मैं अपने समय खराब कर रहा था, उस से नीचे उतरने के लिए बोल के जाता हूँ, पहले उसको ही खाता हूँ, अच्छा भाई, ठीके में, पहले तुमारे रक्षक को ही जगाता हूँ, लोमडी पेड के घोसले के तरब बढ़ा, उसे खाने के लालच में, और मुरगे का तोस्त कुत्ता, उसका गला पकड़ा, और उसकी वाही मोथ हो गई, और मुरगा पेड पे खड़े खड़े, देख रहा था तमासा, बड़े ही मज़े से, लोमडी मर गया, ठेंक्यू, टो की भाईया, क्या, तुमने मेरा दिया हुआ उपहार खो दिया, इसके लिए कठिन से कठिन सजा मिलेगी, महराज, जो मैं गलती की हो, उस गलती की सजा, अब जो देंगे मैं सर जुका के लूँगी, महराज, तो ठीक है, इसी छड़, तुम मेरा राजमहल त्याक कर, चली जाओ, महराज यही मेरा आदेश है, आज रात में ही तुम राजमहल छोड़ कर, चली जाना रानी मा, रोने से कोई फायदा ने, अब क्यों नहीं, गोपाल को बुलाती है, उनसे बोल कर देखिए, वो हो सके, तो इस समयस्या का कोई समधान ढून दे, हाँ, बात तो तु ठीक बोल रही है, तो फिर जा, जल्दी से गोपाल को बुला के ला, अब ही जा रही हूँ रानी मा, बहुत दुख की बात है, रानी मा, ठीक है, मैं देख रहा हूँ, मैं कहां तक क्या कर सकता हूँ, नहीं, गोपाल एकदम नहीं, तुम जितनी भी विंती कर लो गोपाल, आज मैं तुम्हारा बात नहीं सुनूंगा, रानी को जो मैं सजा दिया हूँ, वो सजा परकरार रहेगी, रानी जाते समय उसका जो प्री होगा वो ले आ सकती है, यह बात रानी को बता देना, ठीक है महाराज, रानी मा, आप समझ गई है न, आपको क्या करना होगा, हाँ गोपाल, ठीक है, ठीक है, तरानी मा अब आप इधर संभालिए और मैं उधर जाकर संभालता हूँ ठीक है गोपाल महराज आपके सजा के आदेश पे मैं महल छड़के जा रही हूँ लेकिन जाने से पहले मेरी आप से एक अनुरोध है अगर आप सुने तो ठीक है तो बताओ क्या है तुम्हारा अनुरोध महराज मैं जाने से पहले आपके लिए सर्वत बनाई हूँ अगर आप पी ले तो ठीक है तो दो तुम्हारा सर्वत रानी मा पाल की तयार है अब आप आईए और महराज को अए आओ तुम्हारा अब उठाओ महराज को आर यो मैं कहां गया ये तो मेरा राजमन नहीं है ये क्या? रानी, तुम अब तक यहीं हो? महराज, मैं आपका राजित त्याग कर आ गई हूँ ये मेरा मैखा है यहाँ मैं कैसे आया? महराज, पिछले दिन आपी नहीं तो कहा था कि मुझे जो प्रिय होगा मैं लेके जा सकती हूँ तो एक पत्नी के लिए पत्ती ही तो प्रिय होता है निकट होता है, इसी लिए हम, सच बताओ तो, यह बुद्धी किसकी है? जी महराज, मेरा है हाहाहाहाहाहाहाहाह तचमुझ गोपाल, तुम्हारा बुद्धी का मैं कैसे तारीव करूँ? महराज, अब आप रानी मा को छमा कर दीजिये हाहा, जरूर, जरूर, रानी, मैं तुम्हे मन से छमा कर दिया हम, गोपाल, उच बुद्धी के लिए यहलो तुम अपना इनाम हाहाहाहा